Good evening to all students, welcome to science heaven. आप सभी का स्वागत है और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी यहाँ पर अच्छे होंगे। जल्दी से आ जाइए लाइव और अपने सभी दोस्तों को बता दीजिए कि यहाँ पर जो GK/GS का प्रैक्टिस सेशन होता है वह स्टार्ट हो चुका है। तो सभी को नमस्ते। हाँ, परीक्षा में यहीं से आएगा और हमेशा आता है, आप सभी को पता है जो पुराने बच्चे हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर मैं को यही कहना है कि अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है तो आप सभी मुझे Unacademy एप्लीकेशन में ज्वाइन कर सकते हैं। दिन के एक बजे मेरा फ्री लाइव सेशन होता है, तो कोई बहाना नहीं होगा कि मैम मैम हम तो फीस नहीं दे सकते। बिल्कुल आपको फ्री में पढ़ाया जा रहा है, बेसिक से एकदम सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जा रही हैं। तो अगर आप प्रैक्टिस सेशन या कुछ थ्योरी के टॉपिक्स पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग मुझसे वहाँ पर पढ़ सकते हैं। इसके लिए आप लोग को क्या करना होगा कि जो हमारा लर्निंग ऐप है उसको गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से डाउनलोड करना होगा। और इस टाइम पर जो मेरी क्लास है वह रेलवे कैटेगरी में चल रही है, तो अगर आप मुझे सर्च करते हैं तो रेलवे कैटेगरी में आप सर्च करिएगा। लेकिन एसएससी के स्टूडेंट्स हैं, पीसीएस के स्टूडेंट्स हैं, सब यहाँ पर पढ़ने के लिए आते हैं, पर मैं मिलूंगी वहीं पर, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो मेरा कोड है वो है अमृता एस, जिसका यूज़ करने से आप लोग को टेन परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा अगर आप लोग मेरा कोर्स लेते हैं या किसी भी अपने फेवरेट एजुकेटर का यहाँ पर कोर्स लेते हैं। ओके, और एसएससी के लिए शानदार कोर्सेज हैं, बैंक के लिए शानदार कोर्सेज हैं, रेलवे के लिए शानदार कोर्स हैं, तो आप लोग ज़रूर इसको यहाँ पर करिए। और साथ में एक गुड न्यूज़ भी दे देती हूँ कि जो भी यहाँ पर एसएससी के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए और बाकी कोई भी स्टूडेंट इस कंपटीशन को, इस स्कॉलरशिप को ले सकता है। तो संडे को यहाँ पर आपका यह प्रोग्राम चलता है, दिन के बारह बजे इनरोलमेंट होता है। तो आप अमृता एस कोड का यूज़ करते हैं तो आप फ्री में रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हैं और फ्री में टेस्ट दे सकते हैं। और एक करोड़ तक की जो पूलिंग है उसमें से आप अपना यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी शानदार तरीके से प्राइस मनी यहाँ पर रखा गया है। तो गिफ्ट है ये, एक्चुअली में प्राइस की जगह गिफ्ट है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। ओके ओके ठीक है, ओके राणा सिंह, ओके ठीक है, विद्युत, धर्मेंद्र, मोटू पतलू, बहुत बढ़िया, प्रियंका, माइकल, पारस सभी आ चुके हैं, सिमरन, सुषमा, सभी को नमस्ते, सभी को प्रणाम। ठीक है, सबसे पहले तो दुनिया में आर्यभट्ट ने कहा था कि पृथ्वी अपनी धुरी पर सूर्य की ओर घूमती है, प्लीज कंफर्म। बेटा आप कहना क्या चाह रहे हो पहले उसको बता दो। सुभाष, सुभेश, जो भी नाम है आपका, पहले वो बता दीजिए क्या कहना चाह रहे हैं। मतलब आते ही ऐसे हथौड़ा लेके शुरू हो जाते हो। चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। और पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर आ गया है। नमस्ते दानिश, नमस्ते राहुल, सभी को नमस्ते, सभी को नमस्ते। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है गुंजन। और यहाँ पर सबसे पहले जो पहला क्वेश्चन है वो आप लोगों की स्क्रीन पर आ गया है, ठीक है, आ गया है। और क्या लिखा है यहाँ पर क्वेश्चन, उसको हम यहाँ पर जल्दी से देखेंगे। पहला जो क्वेश्चन है वो लिखा है which country contain about fifty percent of the world coal resources. अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो किस देश में दुनिया के लगभग पचास प्रतिशत जो कोयला है पचास प्रतिशत जो कोयला संसाधन है वह सिर्फ यहीं पर ही है, सिर्फ यहीं पर ही है। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं। ठीक है, नमस्ते नमस्ते, राधे राधे, सभी को प्रणाम, सुरेंद्र प्रणाम, सभी को नमस्ते। ठीक है, साइड प्लीज, ओके। चलो जल्दी से आंसर करेंगे। ठीक है, डेस्टिनेशन, जल्दी से आंसर करेंगे। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा? तो आंसर की अगर आप बात करते हो तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह डी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लेंगे कि जो आंसर होगा वह डी आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है? नहीं नहीं, चीन नहीं है, चीन नहीं है। अभी इस टाइम पर जो रिसेंटली आप यहाँ पर डाटा देखते हो तो वो आपका सोवियत यूनियन यहाँ पर है। ठीक है, तो फटाफट से नोट यहाँ पर कर लीजिए, डी आंसर होगा। ठीक है दिवाकर, ओके। ठीक है प्रियंका, सभी को समझ आ रहा है ना? आगे देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे व्हाट इज द कार्सिनोजन. अब ये कार्सिनोजन क्या होता है? तो आप लोग मेरे से लगभग बायोलॉजी काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हो ना, लगभग जो नए बच्चे हैं वो जो मतलब इस चैनल से मुझसे जुड़े हुए हैं उनको लगभग पाँच महीने हो गया होगा ऑलमोस्ट ले दे के। ठीक है, और बाकी जो बच्चे हैं जो कि एक एक साल दो दो साल से मेरे से जुड़े हुए हैं, और अगर उनका आंसर यहाँ पे गलत आता है तो आज उनको पिटाई की जाएगी। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर होगा बच्चों। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो कैंसर कॉजिंग एजेंट, यानी कि जो कैंसर पैदा करने वाला जो एजेंट होता है उसी को क्या कहा जाता है, कार्सिनोजन यहाँ पर कहा जाता है, राइट। तो यहाँ पर देखो जो शब्द जहाँ पर आता है कार्सिनो, ठीक है, या कार्सिनोजन, आप साफ समझ जाइए कि आंसर किसके बारे में बात हो रहा है, यहाँ पर कैंसर के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। ठीक है, अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट, नमस्ते मोनू, नमस्ते बेटा। नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, ठीक है, ठीक है अनूप, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है आपका the team the term smog was introduced in 1905 by. अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो जो स्मोक जो शब्द है वह एक ऐसा शब्द है जो 1905 में यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ था, और यह जो टर्म है उसे देने वाले यहाँ पर कौन है? चलो ठीक है दयाराम नमस्ते। चलो जल्दी से बता दो फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड, आंसर जो होगा वह ए आंसर होगा। ठीक है सुरजीत, आंसर जो होगा वह ए आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, डेस बोवेक्स। अब आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं यहाँ पर, ठीक है ब्रिजेश, आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो मुझे यह बताएंगे कि स्मोक होता क्या है? अगर मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ तो स्मोक मतलब होता क्या है? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही बताते हैं। बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। Smog, fog, smog for short, हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। चलिए जल्दी से बताइए, वेरी गुड। तो अगर आप यहाँ पर स्मोक के बारे में बात करते हैं बेटा लॉस एंजलिस में इसका वर्ड सबसे पहले रखा गया था। लॉस एंजलिस एक जगह का नाम है, है ना, आ, किसी साइंटिस्ट का यहाँ पर नाम नहीं है। तो जब आप यहाँ पर देखते हो कि जो भी हमारा ग्राउंड लेवल का ओजोन होता है और उसके साथ जो भी पॉल्यूटेंट होते हैं वह एक मिक्सचर बना लेते हैं और येलोइश या फिर ब्लैकिश कलर का एक धुंध सा आपको, फोग सा आपको दिखाई देता है, उसी को स्मोग यहाँ पर कहा जाता है। तो इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। Very good, solid in gas, very good, ठीक है। Smoke plus fog is very good Aniket, बहुत अच्छा, ठीक है, क्लियर है, वेरी गुड चिकू। आगे बढ़ते हैं। The gas that absorb most of the harmful ultraviolet radiation in the stratosphere. अगर हम बात करें तो जो भी गैस जो है वह समताप मंडल में सबसे हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को अवशोषित यहाँ पर करती है। चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा? वेरी गुड पारस, सुषमा, अजय और सुरेश। सुरेश क्या कह रहे हो भाई? सु, सुबेश, सुबेश शर्मा, जो भी तुम्हें कहना है, ये आर्यभट्ट की कहानी मुझे समझ नहीं आ रहा है, तुम बता रहे हो, मेरे से पूछ रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या जानना क्या चाह रहे हो आप? चलो जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से। तो बच्चों अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ओजोन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, वेरी गुड, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे चंपा, यहाँ पे सिमरन, डेस्टिनेशन और नरेंद्र, कोई बात नहीं नरेंद्र, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, atmospheric ozone layer which protect us from ultraviolet radiation B and C is getting depleted most by the addition of. वायुमंडलीय ओजोन परत जो यूवी, बी और सी से हमारी रक्षा करती है, इसके अलावा वह सबसे ज़्यादा किससे अधिक नष्ट यहाँ पर हो रही है? चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, जल्दी से बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए। तो बेटा देखो सिंपल सी बात है, अगर आप यहाँ पर ओजोन लेयर के बारे में बात कर रहे हैं, कहाँ गया ये ओजोन लेयर है ना, तो जो ओजोन लेयर है वह क्या कर रहा है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन बी और सी से हमारी रक्षा कर रहा है। लेकिन डिप्लेशन तो हो रहा है, क्षरण तो हो रहा है, क्योंकि उतना जो पार्ट है जहाँ से वह रोकने की, थामने की कोशिश कर रहा है, वह कैसा हो रहा है, डिप्लेशन वहाँ पर हो रहा है। और उसके बाद धरती की अगर हम बात करें तो धरती से निकल रहा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और वह भी जाकर के हमारे ओजोन लेयर को सबसे ज़्यादा क्या कर रहा है, ओजोन इरोजन या क्षरण आप इसको यहाँ पर कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, which of the following green house gases trap more heat. अगर हम बात करें तो निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में से कौन सबसे अधिक यहाँ पर गर्म हो जाती है या कौन यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी को अवशोषित यहाँ पर करती है। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। ठीक है, प्रियंका, सुरजीत, कोमल, ठीक है, बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर सिक्स्थ का बिल्कुल सही होगा। बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर सिक्स्थ का बिल्कुल सही हो जाएगा। और आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो काफ़ी बच्चे यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं। लेकिन ठीक है लवप्रीत नमस्ते। तो अग-, लेकिन अगर आप यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा अगर आप यहाँ पर देखें तो एक खतरनाक गैस और यहाँ पर है, ट्राइफ्लोरोमीथेन सल्फ्यूरो पेंटाफ्लोराइड, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज़्यादा यह खतरनाक यहाँ पर होती है। तो इसीलिए जो आंसर होगा वह क्या हो जाएगा, आप बताएंगे कि जो डी ऑप्शन है वह बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है शुभेश शर्मा, बताती हूँ, रुक जाओ, रिलैक्स हो जाओ, ठीक है, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ, पानी पी लो, फिर बताती हूँ। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर बात करें तो ग्रीन हाउस गैस जो है उसमें अगर आप बात करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड ये काम बहुत ज़्यादा करता है, पर उससे भी ज़्यादा यहाँ पर कौन करता है, ट्राइफ्लोरोमिथाइल सल्फर पेंटाफ्लोराइड गैस। याद रहेगा सभी को, ठीक है। और अगर बाय चांस, अगर बाय चांस यह आपके ऑप्शन में नहीं दिया है तब फिर आपका तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन दिया हुआ है यहाँ पर, इसीलिए जो आंसर होगा वह डी होगा। बिल्कुल दिल खुश, ये बहुत सारे गैसों का मिश्रण है और बहुत सारी जो ऑक्साइड्स होती हैं वो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन को अवशोषित करने का, सॉरी, जो कुछ भी हीट है उसको अवशोषित करने का काम वह यहाँ पर करती है। अब हम जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये सारे बच्चे आज कहाँ चले गए हैं, आज इतने कम बच्चे क्यों हैं, सभी को बुलाओ फटाफट से। The most abundant gas in the stratosphere is, अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो समताप मंडल है वहाँ पर पाई जाने वाली जो सबसे ज़्यादा गैस होती है वह कौन सी होती है, वह कौन सी होती है। चलो जल्दी से बता देना है यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। मज़ा आ रहा है ना? अच्छा, ओजोन होती है। अब आधे आधे जो बच्चे हैं वो उनको भी कंफ्यूजन होगा बहुत ही जल्दी। चलो कोई बात नहीं, पहले सभी बच्चों का मैं आंसर यहाँ पर देख लूँ एक बार कि जल्दी बताइए बेटा कौन सा आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। The most abundant gas in the stratosphere is oxygen, nitrogen, carbon dioxide, ozone, chlorofluorocarbons. चलो जल्दी से बताना है यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि यहाँ पर क्या मैंने आपसे ओजोन लेयर के बारे में पूछा है, जो आप सभी के सभी यहाँ पर ओजोन बताने लगे। देखा अब सभी का यहाँ पर कैसे हो रहा है, बिल्कुल चेंज हो रहा है फटाफट से आंसर। बच्चों आंसर नाइट्रोजन ही होगा भैया, नाइट्रोजन ही होगा, ठीक है। सब यहाँ पर अब करेक्ट बताने लग गए क्योंकि समझ गए कि गलत बताया है। बच्चों नाइट्रोजन ही होगा क्योंकि stratosphere is the part of atmosphere और एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा जो गैस होती है वह नाइट्रोजन ही यहाँ पर होती है।
ठीक है। और अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो बेटा नाइट्रोजन ही लगाना है, ठीक है, नाइट्रोजन ही लगाना है। दूसरे बच्चे जो यहाँ पर ओजोन कह रहे हैं, क्यों कह रहे हो ओजोन? यहाँ ओजोन लेयर के बारे में बात पूछी है, पूछता अगर लेयर तब आपको बताना था, ठीक है। सभी का गलत है, ठीक है, विद्युत, सुरजीत, सुषमा, हाँ <laughs> कट गया सभी का, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक बार को तो मैं भी थोड़ी सी हिल गई, मैंने कहा मैंने कहीं गलत तो नहीं पढ़ लिया। चलो अब जल्दी से बताएंगे, हाँ भावनाओं में बह गए थे, ठीक है सिमरन। आगे देखते हैं Raghavendra, acid rain mainly result from, अगर आप यहाँ पर बात करते हैं अम्लीय वर्षा के बारे में, ठीक है, किसके बारे में? अम्लीय वर्षा के बारे में, तो वह किसके कारण यहाँ पर होता है, वह किसके कारण यहाँ पर होता है? चलिए चलिए आंसर करना है आप लोगों को, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बताइए यहाँ पर। हाँ समझदार को इशारा काफ़ी है, अच्छा ठीक है। ऐसे ही ना अपने क्लासरूम में जहाँ पर तुम्हारा एग्जाम होगा वहाँ सामने बैठा लेना मेरे को, है ना, तो समझदार को इशारा काफ़ी हो जाएगा। बच्चों अपनी भी अक्लें लगाया करो। बताओ जल्दी से आंसर करेंगे एट्थ का आंसर जो होगा वह ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड। और सल्फर डाइऑक्साइड के साथ जो नाइट्रस ऑक्साइड होता है वो भी यहाँ पर काफ़ी काम करता है। और एसिड रेन की अगर हम बात करें तो इसका जो पीएच होता है वो पाँच से कम होता है, और अगर मान लो कि इसका पीएच चार से भी कम हो जाए तो ये बहुत खतरनाक हो जाता है। इसको मार्बल कैंसर या स्टोन कैंसर भी हम यहाँ पर कहते हैं। और ताजमहल की अगर आप बात करो तो सबसे ज़्यादा जो येलो हो रहा है इसी की वजह से ही हो रहा है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं animals that feed only on plants are called. ऐसे पौधे जो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पौधों को खाते हैं, सिर्फ और सिर्फ पौधों को खाते हैं, उनको क्या यहाँ पर कहा जाता है, उनको क्या यहाँ पर कहा जाता है? चलिए चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर। कौन सा आंसर यहाँ पर नाइन्थ का बिल्कुल आपका सही होगा? ये तो सिंपल है ना, चुटकी बजाते आंख बंद करके, ऐसे आंख बंद करके लगा दो, क्या होगा? हर्बीवोर्स, है ना, शाकाहारी प्राणी, सबको पता है, सबको पता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे पूछूं कि कार्निवोर्स मतलब क्या हो गया, मांसाहारी। अगर मैं बात करूं ओमनीवोर्स जो सब कुछ यहाँ पर खाता है। अब आ जाओ यहाँ पर, तो क्वेश्चन तो बहुत सिंपल था, लेकिन मैं एक नया क्वेश्चन यहाँ पर बनाती हूँ कि अगर हम बात करते हैं डेट्राइट डेट्राइटिवोरस के बारे में तो वह क्या है। अच्छा ठीक है सरोज, आराम कर लो, चलो जल्दी से बताओ बेटा। अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ किसके बारे में, डेट्राइटिवोरस के बारे में, तो वह क्या होते हैं? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। डेट्राइमेंटल नहीं है बच्चा, डेट जो आपका है ये डेट्रिटिवोरस है। चलो जल्दी से बताओ।
बहुत अच्छा, ठीक है, ठीक है। जो बायोडिग्रेडेशन का काम करते हैं, जो अपघटन का यहाँ पर कार्य करते हैं, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ठीक है विकास, ठीक है दानिश। तो अगर आप यहाँ पर कभी भी माइक्रो या माइक्रोब्स के बारे में बात कर रहे हो, यानी कि अगर आप बात कर रहे हो यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, ठीक है, यानी कि जो सूक्ष्म जीव के बारे में जो क्या कर रहा है, मिट्टी में पाया जा रहा है और वह मिट्टी की फर्टिलिटी को बढ़ा रहा है। लेकिन जो इम्पोर्टेंट काम है वह है कि यह ऑर्गेनिक मटेरियल को इनऑर्गेनिक मटेरियल में कन्वर्ट कर रहा है और पूरे के पूरे इकोसिस्टम में यह सफाई करने का काम भी यहाँ पर कर रहा है। तो डीकम्पोजर, डीकम्पोजिशन जो होते हैं ना, वह ही इसको यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, चलो अब जल्दी से आंसर लिख लो। यहाँ पर आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो भी यहाँ पर अपघटन यानी कि बायोडिग्रेडेशन करते हैं उनसी को हम यहाँ पर कहते हैं। पर आंसर जो है हमारा वो तो क्या है यहाँ पर हर्बीवोर्स, है ना। चलो नेक्स्ट देखते हैं। The first trophic level in the food chain is, अगर हम यहाँ पे खाद्य श्रृंखला के बारे में बात करें तो पहला जो ट्रॉफिक स्तर होता है वह कौन सा यहाँ पर होता है। चलिए चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर। ठीक है अनूप, गुंजन, नहीं नहीं यहाँ से बिल्कुल भी बफरिंग नहीं है बेटा, यहाँ से बिल्कुल ठीक है। और जल्दी से आप लोग को टेंथ का आंसर करना है। वेरी गुड डेस्टिनेशन सरोज, सभी का आंसर अच्छा आ रहा है, वेरी गुड। ठीक है, यहाँ पर अनिकेत का भी आंसर अच्छा है, सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। और ठीक है नरेंद्र, आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हो तो आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ग्रीन प्लांट्स। ठीक है, तो जब भी आप यहाँ पर फूड चेन के बारे में बात करते हैं तो जो प्राइमरी जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि अगर आप प्रोड्यूसर के बारे में बात कर रहे हैं, जो भी आपके प्रोड्यूसर मतलब जो किसी चीज़ को उत्पन्न कर रहे हैं, राइट, तो उसके अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो उसको वो कौन होंगे यहाँ पे, ग्रीन प्लांट्स ही यहाँ पर होंगे। तो जो भी ट्रॉपिक लेवल होगा एनर्जी का, जो कुछ भी पहला जो यहाँ पर भाग होगा वह प्लांट ही हमेशा यहाँ पर होगा। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जीवों की प्रजनन और गुणा करने की जो अंत निर्मित जो अंतर्निर्मित क्षमता जो होती है उसको यहाँ पर क्या कहा जाता है? The inheritant ability of the organism to produce and multiply is called, and multiply is called. चलो जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं, बताइए फटाफट से। तो आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो तो उसको क्या कहा जाता है यहाँ पर, बायोटिक पोटेंशियल। कल भी इसी तरह का एक क्वेश्चन आया था। बायोटिक पोटेंशियल मतलब होता है जनन करने की क्षमता। क्या? जनन करने की क्षमता, तो बायोटिक पोटेंशियल। लेकिन इसके ऊपर आप देखेंगे कि किसी भी तरीके का कोई भी यहाँ पर नहीं बेटा, बी ही आंसर होगा, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी नियंत्रण नहीं है। अगर इसके ऊपर नियंत्रण होता तो इसको हम बर्थ रेट कहते हैं, है ना, जन्म दर कहते हैं, लेकिन कोई नियंत्रण नहीं है। खैर इस तरह से कुछ तो पूछा है नहीं, तो बायोटिक पोटेंशियल यानी कि जो यहाँ पर जैविक क्षमता होगी वही यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
The effect of the ozone depletion include, अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो ओजोन रिक्तीकरण का जो प्रभाव है वह किससे यहाँ पर सम्मिलित है? तो यहाँ पे सिंपल सा पूछ रहा है कि जो ओजोन क्षरण हो रहा है, ओजोन रिक्तीकरण या ओजोन क्षरण जो हो रहा है, ओजोन डिप्लेशन हो रहा है, वह किसकी किसकी वजह से यहाँ पर हो रहा है। चलिए जल्दी से बता देंगे। ठीक है, अमृता मैम के लाडली, ओके थैंक यू। अच्छा बच्चा चलो बताओ, काफ़ी पुरानी फोटो लगा रखी है। ठीक है चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर। बहुत बढ़िया। अरे बच्चों क्या हो गया अब? ठीक है, क्लियर है। चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी आंसर आपको यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑल द अबव। क्या हो जाएगा बेटा, ऑल द अबव। तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लीजिए। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर ओजोन डिप्लेशन के बारे में बात करते हैं तो यह जो ओजोन डिप्लेशन है वह किसकी वजह से होता है, अल्ट्रावायलेट राइट, जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होती है, जो प्रकाश होता है वो पृथ्वी तक पहुंच जाता है। इसके अलावा कई बार हम यहाँ पर क्लाइमेट, जलवायु के परिवर्तन की अगर हम बात कर रहे हैं तो, तो भी वो इसी की वजह से हो रहा है और साथ में यह स्किन कैंसर देने का काम भी यहाँ पर कर रहा है। ठीक है, चलिए जितने भी बच्चे हैं यहाँ पर, बच्चों जितने भी बच्चे यहाँ पर आप मुझे देख रहे हो, ठीक है, उन सभी से एक रिक्वेस्ट है छोटी सी कि ये जो प्रभु दयाल मीना है इसकी जरा सी रिपोर्ट कर दीजिए। मैं इसकी यहाँ पर रिपोर्ट कर रही हूँ, आप लोगों को जब भी इसको प्रेस करोगे, एंड्रॉयड फ़ोन होगा सभी के पास, तो जब भी आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे आएगा रिपोर्ट का टर्म। ठीक है, रिपोर्ट का टर्म आने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे कि यह क्या कर रहे हैं यहाँ पे सेकेंड नंबर पे, यानी कि जो सेक्सुअली एक तरह से यह एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं उसको टिक करके रिपोर्ट कर दीजिए सारे बच्चे। ठीक है, और ओके कर दीजिए। ठीक है, चलिए सारे बच्चे यही करिए यहाँ पर। और अब यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट। ठीक है, सभी बच्चे ब्लॉक नहीं करेंगे, इसकी रिपोर्ट कर देंगे और उसमें हरासमेंट, सेक्सुअल हरासमेंट, बुलिंग जो भी आपको ठीक लगता है वो टिक करके इसको ओके कर दीजिए। ठीक है, चलो चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है अब आपका वो आ जाएगा the true statement about green house effect is that is.
अगर हम यहाँ पर बात करें तो ग्रीन हाउस प्रभाव के बारे में सही कथन क्या है? चलिए चलिए आंसर करना है बच्चा यहाँ पर। कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा? कोई बात नहीं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अकल ठिकाना हमें बहुत अच्छे से आता है, कोई दिक्कत वाली बात है, रिपोर्ट करिए, ठीक है। साइबर बुलिंग का केस बनेगा, अपने आप समझ आ जाएगा थोड़े दिन बाद। चलिए जल्दी से बताना है फटाफट से यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा। वेरी गुड दिवाकर, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं अरविंद, बताइए थर्टीन का कौन सा आंसर होगा? आंसर जो यहाँ पर होगा वह सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में बात करते हैं तो caused only by carbon dioxide, chlorofluorocarbon, methane gas और नाइट्रस ऑक्साइड जैसे जो गैसेस होते हैं, इन्हीं की वजह से ही यहाँ पर आप देखेंगे कि ग्रीन हाउस इफेक्ट सबसे ज़्यादा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है लवप्रीत, ठीक है, सभी बच्चों को thank you. चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Ultraviolet radiation is injured to plants because it. अगर आप यहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के बारे में बात करते हैं, अल्ट्रावायलेट विकिरण पौधों के बारे में अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यह किस लिए हानिकारक है? ठीक है, अगर आप यहाँ पे अल्ट्रावायलेट विकिरण के बारे में बात कर रहे हैं तो वह पौधों के लिए किस तरीके से हानिकारक यहाँ पर है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा, ठीक है, बताइए फटाफट से। जेल ही भेज के मानोगे क्या मैम? बेटा देखो, ऐसे जो लोग होते हैं ना, ऐसे जो लोग होते हैं इनको ज़रूर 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 सबक मिलना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोगों की जो स्टार्टिंग होती है बच्चा, यहीं से स्टार्टिंग होती है। मैं तो बड़ी हूँ, पहुँच के बहुत दूर है, हो सकता है कि आसपास कोई छोटी बच्ची हो उसके साथ ये गलत व्यवहार करें, तो ऐसे लोगों के लिए तुरंत ही यहाँ पर रोक देना चाहिए ऐसे लोगों को, नहीं तो ये लोग बहुत घाव हैं इस इस ह्यूमैनिटी में, घाव हैं ऐसे लोग। चलो ठीक है संजना, जल्दी से बताएंगे। ओके अरविंद, ठीक है संजना, चलो जल्दी से बताना है फटाफट से कौन सा आंसर फोर्टीन का सही होगा। आंसर जो होगा वह डी आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, क्योंकि अगर ज़रूरत से ज़्यादा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन यहाँ पर पड़ रहा है तो कॉजेज जेनेटिक चेंज, ये क्या कर रहा है यहाँ पर अनुवांशिक परिवर्तन करने का कारण यह यहाँ पर बन रहा है। तो इस चीज़ को आप लोगों को यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है बच्चों। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है dash is the regulatory authority of the quality in India. अगर हम यहाँ पर बात करें तो भारत में गुणवत्ता का जो नियामक प्राधिकरण है वह यहाँ पर क्या है। चलिए बच्चों जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। क्लियर दिख रहा है बेटा, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। नरेंद्र होगा। ये जो आपका है ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड है बच्चों, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, आपके जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, सब कुछ इस प्रैक्टिस सेशन में आपको मिलेगा, है ना। तो लाइन से मैं करवा रही हूँ जो जो क्वेश्चन यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट केयर।
बेटा कहाँ थे इतने दिन? ठीक है ठीक है, चलो चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर फिफ्टींथ का। कौन सा आंसर आपका बिल्कुल सही होगा? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। Dash is the regulatory authority of quality in India. चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे। आंसर जो हो जाएगा वह ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो आंसर जो हो जाएगा वह ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लिए सी बी सी बी, ठीक है, सी पी सी बी। तो फटाफट से आपको यहाँ पर नोट करना है। गवर्नमेंटल ही होता है बेटा, ये गवर्नमेंटल ही होता है, राइट। चलो, इसके पास लीथर लीगल अथॉरिटी होती है इसके पास, ओके। केंद्रीय प्रदूषण सुरक्षा सॉरी कंट्रोल बोर्ड, वेरी ठीक है, ये भी ठीक है। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। The temperature scale that set freezing of pure water at 32 degree Faraday, यानी तापमान का वह पैमाना जो 32 डिग्री फैराडे पर शुद्ध पानी को यहाँ पर जमने देता है वह क्या है? वह जो टेम्परेचर स्केल जो होगा वह क्या है? कैल्विन है, या फिर फ़ारेनहाइट है, या फिर सेल्सियस है, या फिर ब्रिटिश है। चलो चलिए आंसर करेंगे इसका। यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा बताइए फटाफट से। थैंक यू गोपाल गुप्ता, बस डेली आप क्लास में आते रहिए, वेरी गुड। तो आंसर तो यहाँ पर दे ही दिया है और आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, फैराडे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फैराडे दिया है तो इसलिए फ़ारेनहाइट यहाँ पर सही आंसर होगा। और अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो जो भी प्योर वाटर होता है वो 32 डिग्री में जाकर के यहाँ पर जम जाता है, ठीक है। चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है यहाँ पर कि the pollutant that causes hole in the ozone layer is, यानी कि ऐसे प्रदूषक जो ओजोन परत में छेद का कारण यहाँ पर बनते हैं वह क्या है। जो ओजोन लेयर में होल हो रहा है, ओजोन परत में जो छेद हो रहा है वह क्या है, वह किसकी वजह से हो रहा है, ठीक है। उमरेंद्र बताओ बेटा जल्दी से। सेवनटीन सुबेश मैं बता दूंगी, मेरे को पढ़ाने तो दो बेटा पहले, तो फिर तुम्हारा ही क्वेश्चन बताऊंगी, परेशान मत हो, ठीक है। अच्छा चलो बता ही देते हैं क्या है क्वेश्चन है कि कृपया बताएं दुनिया में सबसे पहले, अच्छा ओम दुनिया में सबसे पहले किसने कहा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो देखो बेटा, सबसे पहले तो जैसे अगर आपने ओम लिखा है, है ना, तो ये अध्यात्म से जुड़ा प्रश्न हो जाता है और अध्यात्म से जुड़ा जो प्रश्न है वह आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं आता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे बात करते हैं आर्यभट्ट के बारे में, गैलीलियो के बारे में, तो उसके बारे में मैं जानकारी आपसे दे दूंगी, क्योंकि मैं अगर बात करने लगी अध्यात्म की तो आप सभी को पता होगा मैं उत्तराखंड की हूँ, फिर यहाँ पे बहुत लंबा चौड़ा लेक्चर लग जाएगा कि हनुमान जी कौन थे, रामचंद्र कौन थे, रावण जी कौन थे, महाकाल कौन है, विष्णु जी कौन है, ब्रह्मा जी कौन है, है ना। इस तरीके से फिर ये बहुत बड़ा हो जाएगा। तो आपसे विनती है कि यहीं पे ही पढ़ेंगे, ठीक है। अभिषेक कह रहे हैं कि आपसे शुरू से ही पढ़ना है, क्या करूँ, बस डेली क्लास में आइए, डेली क्लास में आइए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर the pollutant that causes hole in the ozone layer is. अगर हम यहाँ पर बात करें तो आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर क्लोरोफ्लोरोकार्बन, है ना। तो जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है यह सबसे ज्यादा यहाँ पर ओजोन लेयर में होल बनाने का काम यहाँ पर करता है। ओम नहीं वो लिख रहा होगा, अच्छा ठीक है ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे ने पूछा है कि कृपया बताएं कि दुनिया में सबसे पहले किसने कहा कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। चलो बच्चों, कितने बच्चों को यहाँ पर पता है, बता दो जल्दी से। सबसे पहले किसने कहा है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है? देखो बच्चों, अगर आप यहाँ पर इंडियन की तरह सोचें, ठीक है, तो विश्व में जो सबसे प्रथम जो याज्ञवल्क्य नाम के ऋषि थे, ठीक है, जिन्होंने शतपथ ब्राह्मण लिखा था, उन्होंने बताया था कि सूर्य इस पृथ्वी में है और जो सूर्य सूर्य की चारों तरफ जो चक्कर लगाती है वह पृथ्वी ही यहाँ पर लगाती है, ठीक है। तो ये यही इसका आंसर यहाँ पर है। फिर अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा और विस्तृत जानकारी यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। मैम सबका कमेंट्स ठीक है, निकोलस कोपरनिकस भी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलो अब इतनी जानकारी यहाँ पर काफ़ी है, ठीक है, अब इससे ज़्यादा नहीं बताऊंगी। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है आपका यहाँ पर ozone depletion is mostly caused by. अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो ओजोन की कमी यहाँ पर हो रही है वह ज़्यादातर किसकी वजह से हो रही है, ज़्यादातर वह किसकी वजह से हो रही है। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे अठारहवें का सही आंसर देते हैं। आंसर जो होगा वह सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है ठीक है। कोपरनिकस और नियम दिया था केपलर ने, ठीक है। चलिए ठीक है, दीपू, सरोज। नेक्स्ट है यहाँ पर <coughs> which one of the following is the correct percentage of the two greenhouse gases that contribute to the total global warming। अगर हम यहाँ पर बात करें तो हमें यहाँ पर दो ऐसे हरित जो हरित गृह गैस है उनके बारे में यहाँ पर बताना है जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग में योगदान दे रही है, उनका नाम बताना है और उनका परसेंटेज भी यहाँ पर बताना है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे नाइनटीन्थ का, कौन सा आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, बिल्कुल यहाँ पर कौन सा आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, जल्दी से बताइए। तो प्यारे बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि वैसे तो कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए। तो देखो मैं आपको बताती हूँ, water vapours, carbon dioxide, methane इस तरीके से लाइन में है। तो वाटर वेपर्स तो यहाँ पर मुझे दिख नहीं रहा है, तो मुझे क्या दिखा यहाँ पे दूसरे नंबर पर, क्या कार्बन डाइऑक्साइड क्या कहीं है नहीं, बस यहाँ पर है। कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जो आता है वो आता है मीथेन गैस, ठीक है। और मीथेन गैस के बाद यहाँ पर आता है क्या आपका नाइट्रस ऑक्साइड। तो ये सब आ, बिल्कुल सही फ्लो में लिखा हुआ है। तो आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या होगा, बी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है pick out the potent green house gas, यानी कि सबसे जो शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है उसका नाम यहाँ पर क्या है। चलो बताओ फटाफट से, उसका नाम यहाँ पर क्या है। ये तो बिल्कुल बता देंगे यहाँ पर। योगेंद्र सिंह कह रहे हैं गोरी मैम, बेटा मैं गोरी नहीं हूँ, ठीक है, मैं गोरी नहीं हूँ, ठीक। चलो जल्दी से बताओ यहाँ पर कौन सा आंसर होगा। आंसर जो होगा वह सी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, मीथेन गैस, ठीक है, मीथेन गैस ये सबसे ज्यादा शक्तिशाली यहाँ पर गैस है। ओके, याद रहेगा ना। चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मीथेन गैस क्यों है? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा निकलती है, कुछ भी रिएक्शन हो ये निकलती है, यहाँ तक कि जो लिविंग बींग्स हैं वो भी मीथेन गैस ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ पर निकालते हैं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, एक एक क्लासेस। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर सेलेक्ट द करेक्ट सीक्वेंस, अगर हम यहाँ पर बात करें तो सही अनुक्रम का यहाँ पर आपको चयन करना है। चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर कौन सा कार्बन डाइऑक्साइड है वह मात्रा में ज़्यादा है। बेटा सुनो, यहाँ पर बात सुनो, एक बच्चे ने कहा कि कार्बन डाइऑक्साइड, बेटा कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है चीकू, उसकी अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह मात्रा में ज़्यादा है, परसेंटेज उसका ज़्यादा है, लेकिन जो सबसे शक्तिशाली जो गैस यहाँ पर होगी वह कौन सी होगी, यहाँ पर मीथेन होगी। ओके, अब जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर किसके बारे में, सभी अपना क्वेश्चन ध्यान में रखना, सभी लाइन से गलत बता रहे हैं, ऐसे कोहनी से लट, ऐसे लटा कोहनी से मारूंगी बता रही हूँ, बहुत तेज गलत बता रहे हो, सभी पुराने बच्चे गलत बता रहे हो, सभी के सभी यहाँ पे गलत बता रहे हो, ठीक है। सुरजीत बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको बताना है कि सी आंसर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। और जितने भी बच्चे यहाँ पर बता रहे हैं ना ए, सब मुर्गा मुर्गी बनो जल्दी से यहाँ पर। अब देखो कैसे होगा उसको समझते हैं, कैसे होगा उसको हम यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझाया है, हमेशा समझाती हूँ कि सबसे पहले बनते हैं आपके आरएनए या फिर आपका डीएनए, ठीक है, जो कि क्या है, एक तरह के मॉलिक्यूल है, पढ़ाया हुआ है। मॉलिक्यूल जब मिल रहे हैं तो किसकी यहाँ पर उत्पत्ति हो रही है, सेल की यहाँ पर उत्पत्ति हो रही है, यानी कि कोशिका यहाँ पर बन रहा है। जब कोशिका बहुत सारी मिल जाती है एक साथ एक जैसी, तो उसके ग्रुप को, उसके समूह को क्या कहा जाता है, यहाँ पर टिश्यू कहा जाता है। क्या कहा जाता है, टिश्यू कहा जाता है, ऊतक यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। फिर जब बहुत सारे ऊतक एक साथ मिल जाते हैं तो वह क्या बनाते हैं, आपको बताना है, ऑर्गन यहाँ पर बनाते हैं, यानी कि अंग यहाँ पर बनाते हैं, ठीक है। और इसके साथ अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसके बाद आपका आ जाता है ऑर्गन ऑर्गन्स, ऑर्गन्स के बाद आपका आ जाता है ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। ऑर्गन सिस्टम की अगर आप बात करो तो ये आपका क्या हो गया यहाँ पर, अंग तंत्र। क्या हो गया, अंग तंत्र। और अंग तंत्र के बाद अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो बात आती है किसकी, ऑर्गेनिज्म की, यानी कि जीव की। कितनी बार बताया है ये मैंने, लगभग मैंने यहाँ पर 10 बार से 15 बार आप लोगों को बता ही दिया होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो भी यहाँ पर ओम, अच्छा ठीक है सुरेश, ठीक है, पढ़ लो बेटा, पढ़ लो। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो भी आपका मॉलिक्यूल है उससे सबसे पहले आपका सेल बना, सेल के समूह को टिश्यू कहा गया गया। बहुत सारे टिश्यू जब मिलकर के कोई एक काम करने लगे तो उसको ऑर्गन कहा गया। जब बहुत सारे ऑर्गन मिलकर के कोई स्पेसिफिक कार्य करने लग गए जैसे डाइजेशन, सर्कुलेशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, तो उसको क्या कह रहे हैं हम यहाँ पे, ऑर्गन सिस्टम। और जब उसको किसी भी बॉडी के अंदर लगा दिया गया है तो वह जीव बन गया है, एक ऑर्गेनिज्म यहाँ पर बन गया है। कितनी बार कहा है, है ना, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर, मॉलिक्यूल, सेल, ठीक है। सेल के बाद टिश्यू बनता है और टिश्यू के बाद क्या बनता है, ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम और फिर ऑर्गेनिज्म। तो कौन सा सीरीज यहाँ पर सही हुआ? अगर दो बीच में से लाइन से गायब कर भी दिया है तो that is not a big deal. तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ओके भूपेंद्र। हाँ प्रियम, ये नया चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। जितने भी नए बच्चे यहाँ पे जुड़ रहे हैं इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और डेली आप लोग क्लास में भी आए, और जितने भी बच्चे हैं एक बार इस सेशन को लाइक कर देंगे, जल्दी से इस सेशन को यहाँ पर लाइक कर देंगे, ओके। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और जल्दी से आप लोग को यहाँ पर आंसर करना है। बताइए क्या आंसर सही होगा? What is responsible for the creation of the new species? नई प्रजातियों के निर्माण के लिए यहाँ पर कौन जिम्मेदार है? यहाँ पर कौन जिम्मेदार है? चलिए जल्दी से आंसर करना है आप लोगों को। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा? देखो लाइक करने के लिए कहा था, लेकिन लोगों में देखो जलन कितनी है, देख रहे हैं मुझे भी लेकिन डिसलाइक करके जा रहे हैं। वाह क्या प्यार है तुम्हारा, ठीक है। और जो स्टूडेंट होता है ना बेटा, जो सच में पढ़ने वाला स्टूडेंट होता है, वो कभी भी किसी की भी क्लास को डिसलाइक नहीं करता है। ये जो फालतू के लोग बैठ के यही देखते रहते हैं ना कि कितना Amrita ma'am के लाइव और व्यूज आ रहे हैं, ये उन लोग हैं। चलो उन तक मैसेज पहुंच गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। What is the responsible for the creation of new species? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करेंगे। बताइए फटाफट से 22वें का कौन सा आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड, आंसर जो होगा बी। वेरी गुड तान्या। तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो वेरिएशन या हो जाएगा रूपांतरण। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, ठीक है। अगर आप यहाँ पर वेरिएशन के बारे में बात करते हैं, अगर आप यहाँ पर रूपांतरण के बारे में बात करते हैं, तो इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब है, जैसे मैंने दिन की क्लास में भी आप लोगों को समझाया था कि जैसे कि हमारी मम्मी है, ठीक है, और ये हमारे पापा हैं, ठीक है, क्लियर है, मम्मी और पापा हैं। तो जब हम यहाँ पर पैदा हुए छोटे से, ठीक है, जब हम यहाँ पर दांत निकालते हुए पैदा हो गए, ठीक, तो हमारे घर में जो जितने भी बड़े बुजुर्ग थे उनका यहाँ पर क्या कहना था, यह कहना था यहाँ पर कि तो तुम्हारे जो लिप्स हैं वो तो बिल्कुल मम्मी जैसा दिखता है, ठीक है, तुम्हारी जो आंखें हैं वो बिल्कुल पापा जैसी दिख रही हैं, नाक जो है वो बिल्कुल बुआ जैसी दिख रही है। इसका मतलब कि मम्मी और पापा के जो डीएनए है वो हमारे अंदर आया और उस डीएनए ने एक नया रिकॉम्बिनेशन बनाया, एक नए तरीके का यहाँ पर उसने वेरिएशन दिखाया और हम यहाँ पर पैदा हो गए। नहीं तो सब कोई कैसा दिखाई देता, Amrita ma'am जैसा ही दिखाई दे रहा होता है ना, क्लोनिंग हो गई होती फिर तो, है ना। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो वेरिएशन यानी कि भिन्नता या रूपांतरण, इसी को यहाँ पर कहा जाता है। और जो भी हमारा इवोल्यूशन है यानी कि विकास चक्र का जो नियम है उसके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो, कान गायब है, अच्छा लो भाई, लो लो, ठीक है, लो, खुश आप, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, ठीक है ब्रिजेश आराम कर लो, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है। कंप्लीट साइंस सिलेबस कवर करवाएंगी आप मैम, बिल्कुल प्रियम, बिल्कुल सारा सब कुछ करवाया जाएगा, परेशान मत होइए। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पशु डैश में विविधता दिखाते हैं। जो भी हमारे एनिमल्स होते हैं वह किसमें अपनी डाइवर्सिटी दिखाते हैं, वह किसमें यहाँ पर अपनी डाइवर्सिटी दिखाते हैं। चलिए बच्चों जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। चित्रंजन चश्मा नहीं लगाया, कोई बात नहीं, चलो जल्दी से बताना है यहाँ पर कौन सा आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, फटाफट से बता दीजिए कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर जो होगा वह डी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। कि जो भी एनिमल्स होते हैं उनका शेप और साइज डिफरेंट होता है, उनका शेप अलग होता है, उनकी लाइफ स्टाइल जीने का तरीका अलग होता है और उनकी जो संरचना होती है, स्ट्रक्चर होता है, वह भी यहाँ पर अलग होता है। तो इसीलिए आंसर जो होगा वह डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सुबोध, मानवी, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है, ठीक है। दिवाकर, सुषमा, संजीव, चित्रंजन, राघवेंद्र, दानिश, सभी का आंसर अच्छा आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर what is the method adopted to agreed principles for the naming is called. अगर हम नामकरण के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, किसी का भी नाम रखना है, ठीक है, किसी का भी यहाँ पर नाम रखना है, तो नाम रखने के लिए जो सहमत प्रिंसिपल्स हैं उसके लिए यहाँ पर कौन सी विधि अपनाई गई है।
सुजैन गंग, इसमें सारे क्वेश्चंस मिक्स हैं आपके, है ना। यूपीएसआई की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, ग्रुप डी की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, एसएससी जीडी की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। चलिए बच्चों जल्दी से आंसर कर देंगे। यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा? आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो आंसर क्या होगा? सी आंसर, यानी कि नॉमेनक्लेचर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। तो बच्चों जब भी हम यहाँ पर नाम रख रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं? नामकरण। जैसे तुम्हारा यहाँ पर नाम रखा गया, ठीक है दीप, तो उसको क्या कहा जा रहा है? नामकरण। तो बस सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर अगर आप बात करते हैं कार्ल लीनियस के बारे में, ठीक है, तो कार्ल लीनियस ने ही सबसे पहले यहाँ पर नॉमेनक्लेचर दिया था। और किस तरह का नॉमेनक्लेचर दिया था? बाइनोमियल, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर उन्होंने ही यहाँ पर दिया था, ठीक है। हिंदी में अगर हम बात करते हैं तो द्विनाम पद्धति, द्विनाम पद्धति इन्होंने ही यहाँ पर दिया था। तो जो भी हम यहाँ पर नाम लिखते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें होमो सैपियन सैपियन, या फिर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसी भी गाय के बारे में, जैसे कि बॉसा इंडिका, ठीक है, या इंडिकानम, तो अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो एक जो नाम है वो है आपका जाति का और दूसरा है प्रजाति, मतलब जाति प्रजाति का, और जो दूसरा नाम है वो है आपका वंश का, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि जीनस और स्पीशीज दो नाम यहाँ पर होते हैं और उसके लिए अलग अलग जो प्रिंसिपल है, जो मैं आपको टैक्सोनॉमी की अगर हम बात करें तो उसके लिए ठीक है रवि, बहुत ही जल्दी मैं डिफेंस वाले जो बच्चे हैं उनके लिए भी आ, पूरा एक नया लेकर के आ रही हूँ, परेशान मत होइए, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। डिफेंस वाले जो बच्चे हैं परेशान नहीं होंगे, आप लोगों के लिए बहुत ही जल्दी मंडे या सैटरडे से, मतलब इस बार तो नहीं, मतलब आने वाला जो मंडे मंडे ट्यूसडे से आप लोगों के लिए सरप्राइज़ है, और साथ में मैं भी मतलब आप लोगों को पूरी बायोलॉजी करवाऊंगी, परेशान मत हो, ठीक है। चलो आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप सभी बच्चे कल यहाँ पर एक स्पेशल इवेंट होने वाला है, दंगल इवेंट, तो इसमें बिल्कुल जुड़े आप लोग यहाँ पर, ओके। इसके बाद सात बजे आप लोगों के लिए एक स्पेशल यहाँ पर सरप्राइज है, तो आना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसके बाद फिर रात के नौ बजे आप लोगों के लिए यहाँ पर एक मैं टॉक शो लेकर के आ रही हूँ, जिसमें मैं करूँगी आप लोगों से बातें और दूसरे बहुत सारे टीचरों के साथ भी, ठीक है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें रात के 10 बजे, तो आप लोगों की जो जनरल नॉलेज की जो यहाँ पर क्लासेस होती हैं, जो अभी चल रही है, वो कंटिन्यू यहाँ पर आप लोगों की चलती रहेगी, ठीक है। चलो नोट कर लो यहाँ पर, ठीक है। और जल्दी से आंसर करेंगे ट्वेंटी फिफ्थ का, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा? Which of the following is reference to classification. अगर हम यहाँ पर बात करें तो क्लासिफिकेशन का संदर्भ यहाँ पर किससे है? तो अभी तक तो आपने कार्ल लीनियस पढ़ा, लेकिन अगर आप भारतीय ग्रंथों के बारे में अगर आप बात करते हैं, हाँ हाँ प्रियम हो जाएगा, परेशान मत हो, तो ठीक है सुनील, तो आगे देखते हैं, तो आंसर क्या होगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा बी। तो अगर आप यहाँ पर सुश्रुत संहिता के बारे में बात करते हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया डेस्टिनेशन। तो अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो उसमें आप देखोगे कि क्लासिफिकेशन यानी कि जंतुओं, जीवों का वर्गीकरण, प्लांट्स का वर्गीकरण, ये सारी सब कुछ चीज़ें यहाँ पर जुड़ी हुई हैं। ठीक है रवि, ओके राजेश, सभी को समझ आ रहा है ना? आगे बढ़ते हैं। टैक्सोनॉमी के पिता किसे कहा जाता है? अभी जस्ट बनाया था। तो अगर आपस में बात करने से फुर्सत मिल गई होगी तो सुन भी लिया होगा, है ना। चलो अब चलिए से बताओ यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। एक बच्चा कह रहा है मैम आपको नींद नहीं आती है क्या? बेटा बिल्कुल आती है, लेकिन कुछ आप लोगों को पढ़ाने के लिए, नया कंटेंट कराने के लिए, है ना, अपनी नींद को त्यागना पड़ता है। ठीक है, तो कुछ अच्छा करने के लिए नींद को त्यागना पड़ता है। हाँ बिल्कुल, यूपी टीजीटी कर रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं साइंस, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर साइंस का भंडारा करवा दीजिए। ठीक है, बहुत जल्दी, ये बहुत अच्छा था। बताओ जल्दी बताओ यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा। Who is the known as father of taxonomy? बिल्कुल अच्छा आंसर कि अगर आप यहाँ पर, ठीक है प्रियंका, हम सभी प्रे करेंगे, आपके भैया जरूर ठीक हो जाएंगे, जल्दी ठीक हो जाएंगे, आप परेशान मत हो, ठीक है। और अगर कोई भी हेल्प चाहिए, कोविड से रिलेटेड अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे ऑफलाइन कमेंट करना, मैं आपसे कॉन्टैक्ट कर लूँगी। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे। यहाँ पर आंसर जो होगा वह होगा कार्ल लीनियस। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, कार्ल लीनियस यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ओके संजना, तरनजीत, ठीक है। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है द्विपद नामकरण विधि किसने यहाँ पर दिया था? देखो अभी जस्ट मैंने बताया था, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर जो मेथड है वह किसने यहाँ पर दिया था। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर सही आंसर करते हैं। ठीक है प्रियंका पाल, डेली क्लास में आओ बेटा आप यहाँ पर। ठीक है निर्मल, जल्दी से बता दीजिए ट्वेंटी सेवन्थ का कौन सा आंसर होगा। Very good Ravishankar, very good Anuradha, बहुत अच्छा दानिश, सभी बच्चों का अनिकेत, बहुत अच्छा आंसर। कि अगर आप, नहीं कल Unacademy में क्लास नहीं होगी बेटा, परसों होगी, सेम टाइम एक बजे से जो भी सेशन रहेगा वो मैं आपको बता दूंगी। एनटीपीसी तो है ही, स्पेशल क्लास चलेगी बच्चा, ये चल भी रही है एनटीपीसी के लिए। बताइए फटाफट से ट्वेंटी सेवन्थ का कौन सा आंसर सही होगा। आंसर हो जाएगा अगेन यहाँ पर कार्ल लीनियस। आप लोगों को जस्ट मैंने यहाँ पर अभी बताया था, है ना। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Each taxon in classification shows, यानी कि वर्गीकरण में जो प्रत्येक यहाँ पर टैक्सा वर्ड आता है या फिर जो टैक्सोन आता है वह क्या यहाँ पर दिखाता है, वह क्या यहाँ पर दिखाता है। चलिए चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं। ठीक है मुकेश यादव, बताओ फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
बहुत अच्छा, ठीक है, बहुत बढ़िया। आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, आप बताएंगे कैटेगरी, यानी कि श्रेणी। देखिए इसको किस तरह से आप समझ सकते हैं, जैसे कि आप कभी भी कोई भी एक पोस्टल कार्ड को देखते हो, यानी जिसमें आप खत, संदेश जो कुछ भी आप भेजते हो, है ना। पहले तो डाकिया अंकल भी होते थे, अब तो पता नहीं कुरियर बॉय यानी कुरियर जो वाले जो भैया हो गए हैं अब सभी, लेकिन एक प्रॉपर उसकी भी चलो अब अगर हम बात कर ले कि कुछ भी सामान हमें एक जगह से दूसरी जगह लिखना है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर लिखते हैं नेम, ठीक है। नेम हमारा है यहाँ पर जो कुछ भी नेम है हमारा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर लिखते हैं, जैसे उसके बाद हम यहाँ पर लिखते हैं ये नेम के बाद, नेम उतना मायने नहीं है, आगे बढ़ते हैं। नेम के बाद हम लिखते हैं यहाँ पर एड्रेस, ठीक है। और अगर हम एड्रेस के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लिखते हैं यहाँ पर हाउस नंबर, ठीक है। फिर हम लिखते हैं यहाँ पर फ्लैट नंबर, ठीक है। फिर फ्लैट नंबर के बाद हम यहाँ पर लिखते हैं कि कौन सा हमारा फ्लोर है, ठीक। अगर आप किसी अपार्टमेंट में रह रहे हो, अगर नॉर्मल अपना जैसे घर होता है उसमें तो खैर फ्लोर वाली बात ही नहीं होती है। फिर उसके बाद आप यहाँ पर लिखते हैं कि हमारी जो सोसाइटी है उसका क्या नाम है, ठीक है, सोसाइटी जो हमारी है उसका क्या नाम है, राइट। फिर आप लिखते हैं यहाँ पर गली नंबर, यानी कि स्ट्रीट नंबर, है ना, स्ट्रीट नंबर आप यहाँ पर लिखते हो। स्ट्रीट नंबर के बाद आप यहाँ पे क्या लिखते हो, कोई भी एक लैंडमार्क लिखते हो कि भाई यहाँ पर एक लैंडमार्क है, कोई भी हो सकता है, कोई मॉल हो सकता है, कोई कोई टेम्पल हो सकता है, है ना, इस तरीके से। फिर उसके बाद आप यहाँ पर लिखते हैं कि जो भी आपका यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है वह क्या है, है ना। फिर आप यहाँ पर लिखते हो कि आपका जो राज्य है यानी कि आपका जो स्टेट है वह क्या है, है ना। और फिर स्टेट के बाद आप क्या लिख देते हो कि आ, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आपका जो पिन कोड वगैरह नंबर है वो आप लिख देते हो, मोबाइल नंबर आप लिख देते हो। ये सब क्यों लिखा जा रहा है, अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये सब क्यों लिखा जा रहा है, तो बेटा ये जो सारी चीज़ें हैं वह इसलिए लिखा जा रहा है कि प्रॉपर एक चीज़ों का हमें पता हो। तो यहाँ पर आप बात कर रहे हो तो यह क्या है, हमको यहाँ तक पहुँचने के लिए इस सभी चीज़ों को यहाँ पर फॉलो करते रहना पड़ेगा। और जब हम सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे स्टेट कौन सा है, फिर हम देखेंगे डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, फिर लैंडमार्क कौन सा है, गली नंबर कौन सा है, कौन सी सोसाइटी में आप रह रहे हो, कौन सा फ्लोर है, कौन सा फ्लैट है, कौन सा यहाँ पर आपका हाउस नंबर है, और फिर वो आप तक यहाँ पर पहुँचेगा। तो एक एक जो श्रेणी है, एक एक जो कैटेगरी है, अगर वो कभी भी मिक्स, कभी भी कोई भी एक गायब हो जाती है या आपस में मिक्स हो जाते हैं कि तो क्या जो वो जो भी हमने पोस्ट किया है, जो भी हमने कुरियर किया है, क्या वो उस व्यक्ति तक पहुंच पाएगा? नहीं पहुंच पाएगा। तो ये क्या है यहाँ पर आप बताएंगे कैटेगरी है। क्या है यह आपकी यहाँ पर कैटेगरी है। अब देखो इसको दूसरे तरीके से मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश करती हूँ। जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा कि जो भी हमारे यहाँ पर क्लासिफिकेशन हुआ है उसको हमने यहाँ पर लिखा कि एक हमारा यहाँ पर स्पीशीज है, ठीक है, जाति है, प्रजाति है। फिर उसके बाद हमारा यहाँ पर एक वंश है यानी कि जीनस है। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर लिख दिया कि एक हमारा ऑर्डर है यानी कि गण है। फिर हमने लिखा यहाँ पर कि एक हमारा यहाँ पे फाइलम है यानी कि जो भी हमारी श्रेणी है, संघ है। फिर हमने किंगडम लिख दिया, एक जगत है। फिर हमने लिख दिया यहाँ पर कि डोमेन है, राइट। तो ये क्या है, उसकी एक कैटेगरी यहाँ पर शो कर रहा है, ध्यान रहेगा ना। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर extinct human race is known as, विलुप्त होती जो मानव जाति है वह कौन सी यहाँ पर है, वह कौन सी यहाँ पर है। ठीक है, ठीक है, न्यूज। चलो जल्दी से बता दो यहाँ पर कौन सा आंसर ट्वेंटी नाइन्थ का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से। आंसर जो हो जाएगा वह नहीं, इसकी जो पीडीएफ है बेटा वो आ, वो जो पीडीएफ होगी उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन करना पड़ेगा, science heaven Telegram चैनल, ठीक है। उसमें पीडीएफ आज मैं करवा दूंगी, परेशान मत हो। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आंसर जो होगा ट्वेंटी नाइन्थ का वह डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। कुछ बच्चे यहाँ पे सी आंसर कर रहे हैं। स्पीशीज कैसे हो सकता है बेटा, स्पीशीज मतलब तो यहाँ पर, अच्छा कुछ बच्चे यहाँ पे सैपियंस कह रहे हैं, हम सभी सैपियंस हैं, हम सभी यहाँ पर सैपियंस हैं बच्चा, जिंदा हैं हम सभी, ठीक है। एक्सटिंक्ट ह्यूमन, विलुप्त हो, हो रही है जो प्रजाति है, ऑलमोस्ट यहाँ पर विलुप्त हो चुकी है, उस प्रजाति के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो फटाफट से नोट कर लीजिए कि आंसर जो होगा वह क्या होगा यहाँ पर, आप बताएंगे इरेक्टस, जो कि विलुप्त हो चुका है, मानव जाति जो विलुप्त यहाँ पर हो चुकी है, तो जिसको क्या कहा जाता है, होमो इरेक्टस, ठीक है। और यह विलुप्त हो चुका है आज से कब कब ये थे, दो मिलियन ईयर साल पहले यह थे, लेकिन अब यह यहाँ पर विलुप्त हो चुके हैं। और हम सभी क्या हैं, होमो सैपियंस हैं, हम सभी जिंदा हैं बच्चों, मार दिया जबरदस्ती मार दिया पागल इंसान। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर सेलेक्ट द करेक्ट पेयर. अगर हम यहाँ पर देखें तो निम्न में से जो सही है वह कौन सा यहाँ पर है। चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर। इरेक्टस क्या है बेटा, इरेक्टस मतलब आ, मानव जाति जो आज से लगभग दो मिलियन साल पहले यहाँ पर थी, लेकिन अब इसके फॉसिल्स हमें मिले हैं जो हमें इवोल्यूशन में बताते हैं कि इसके बाद फिर हम बने हैं, है ना, सैपियंस हम यहाँ पर बने हैं, ठीक है। चलिए अब जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा। आंसर जो हो जाएगा वो यहाँ पर ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए कि जो ए आंसर है वो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लीजिए। कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
तो बेटा देखो, अगर आप यहाँ पर जिया प्लांट के बारे में बात करते हैं, जिया जो होता है एक तरह का फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसमें आप देखेंगे छोटे-छोटे से मक्के के जो दाने निकलते हैं, ठीक है, मक्के का जो पौधा होता है उसी को जिया कहा जाता है। और इसका जो यहाँ पर, अ, कैटेगरी देखते हो वो है मोनोकोटिलिडन, ठीक है। मैंने बहुत बार यहाँ पर पढ़ाया है कि जब आप ज-, जब भी किसी बीज को यहाँ पर देखते हो, पौधे को यहाँ पर देखते हो, तो उसको दो तरीके से यहाँ पर बांटा जाता है। एक जो हो जाता है वो आपका होता है यहाँ पर मोनोकोटिलिडन और एक आपका होता है यहाँ पर डाइकोटिलिडन। मोनोकोटिलिडन को एक पत्र बीजी कहा जाता है, डाइकोटिलिडन को यहाँ पर द्विपत्र बीजी कहा जाता है। अगर नॉर्मली आपको समझना है तो डाइकोटिलिडन मतलब जैसे कि आप अगर आप किसी भी चने को देखते हो, ठीक है, और इस चने को आप क्या करेंगे, पानी में थोड़ी देर के लिए भिंगा दीजिए, अंकुरित दाना इसका आप यहाँ पर बता दीजिए। तो अगर आप यहाँ पर बात करें तो कुछ इस तरीके से दो आपको यहाँ फलक में टूटा हुआ दिखाई देगा, तो इसको लीफ, अ, लीफ सीड भी इसको कहा जाता है, कॉटिलिडन इसको कहा जाता है। तो डाइकोटिलिडन यह होते हैं, जैसे कि मटर हो गया, राजमा हो गया, छोला हो गया, चना हो गया, है ना, तो वो सभी क्या हैं आपके यहाँ पर डाइकोटिलिडन। मोटे, अ, यहाँ पे अगर आप मोनोकोटिलिडन के बारे में बात कर रहे हैं तो अगर आप किस कोई भुट्टा खाते हो ना, आप सभी भुट्टा खाया है, आप सभी ने कॉर्न यहाँ पर खाया है, ठीक है अरुण, कोई बात नहीं। तो अगर आप वहाँ पर बात करें तो जो मोनोकोटिलिडन आपका होता है, ठीक है, अ, उसमें आप देखोगे कि इस तरीके से आप डिवाइड उसको नहीं कर सकते हो। गेहूं की अगर आप बात कर रहे हो, मक्का की अगर आप बात कर रहे हो, तो आप यहाँ पर बात करेंगे जिया मतलब मेज, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग को यहाँ पर बिल्कुल ध्यान रखना है, ठीक है सुबेश, ओके। चलो बच्चों, तो आज की क्लास को इतना ही रखते हैं। कैसी लगी यह क्लास? और मैंने कल आप लोगों से यहाँ पर पूछा था, यह पूछा था मैंने आप लोगों से यहाँ पर कि अगर आप लोग को इन्वायरमेंट की क्लास यहाँ पर चाहिए तो आप लोग मुझे बताइए, पर यहाँ पर सिर्फ 4-5 बच्चों का आंसर आया, रिप्लाई आया, बाकी किसी का नहीं आया। तो जब तक 50 यहाँ पर आप लोग कमेंट नहीं करेंगे इन्वायरमेंट की क्लास का, तब तक मैं आप लोगों के लिए कोई भी सेशन यहाँ पर स्टार्ट नहीं करूँगी, ठीक है। चलिए, तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और जो हमारा यहाँ पर टेलीग्राम चैनल है सेम नेम से है science heaven चैनल, जो बच्चे यहाँ पर नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लीजिए तुरंत ही, और कल 1 बजे आना मत भूलिएगा, ओके। चलिए, तो अपना ख्याल रखिए, thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, गुड नाइट।